तो पहला सवाल अनिला जी आपसे, समाजवादी पार्टी का स्वामी प्रसाद मौर्य का कहना है कि जो ऐसी चौपाइयां हैं जिसमें महिलाओं, आदिवासियों, दलितों के खिलाफ लिखा गया है, उनको हम हटाने की मांग कर रहे हैं, हम Ramcharitmanas के खिलाफ नहीं है। क्या है बीजेपी का स्टैंड इस पर?
मेरी सबको राम राम। और मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी को यह समझ में आ गया है कि आने वाले कई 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 सालों में वो सत्ता में आने वाली नहीं है, तो शायद मुझे लगता है स्वामी स्वामी प्रसाद मौर्य ने सोचा है कि मैं जो हूं अब राजनेता की जगह इस प्रकार का टिप्पणीकार हो जाऊं। पर अंजना जी, मैं आपको बताऊं, ये सब बहुत ही शरारती तंत्र है और ये एक टूल किट के तहत जो है ना ये कार्य करते हैं और इसमें अर्बन नक्सलाइट आ जाते हैं, इस तरीके के जो राजनीतिक उपद्रवी तत्व जो है वो आ जाते हैं। आप देख लें कुछ छंद पत्रकार भी आ जाते हैं या अराजक तत्व ऐसे आ जाते हैं और मिलकर ऐसा माहौल खड़ा करते हैं भारतवर्ष में, भारत की धरती पर, कि एक माहौल ऐसा खड़ा हो जाए कि हम जाति में बटे रहें। इसका जो लेटेस्ट उदाहरण है वो स्वामी प्रसाद मौर्य है, पर हाँ उससे पहले उदाहरण एस्टेब्लिश किसने किया? बिहार की सरकार ने। उनके कैबिनेट मिनिस्टर ने कहा कि Ramcharitmanas जो है एक ऐसा ग्रंथ है जो नफरती है। उसी को आगे किसने बढ़ाया? समाजवादी पार्टी के नेता ने। और उस नेता की वकालत करने के लिए कौन उतर आए? स्वयं साक्षात श्री Akhilesh yadav जी, उनके अध्यक्ष जी, ठीक है। और आज तो हमने देखा है कि उनके जो सुनील सिंह यादव जी है ना, उसने मोहर भी लगा दी उस, उसके ऊपर कि Ramcharitmanas जो है एक नफरती ग्रंथ है। मानसिकता देखिए, मानसिकता देखिए, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो नरसंहार हुआ उसके बाद जो हमारा देश स्वतंत्र हुआ, जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा कि हम जातियां हटा देंगे, गरीबी हटा देंगे। ना गरीबी हटी ना जातियां हटी, और समाजवादी पार्टी, आरजेडी, जेडीयू, कांग्रेस जातीय जनगणना और करवा रहे हैं। इस धरा को खंड खंड में बांटने वाले लोग जो हैं अब हमारे जो धार्मिक ग्रंथ हैं उसके ऊपर भी टिप्पणी करना शुरू कर देंगे क्या? ये रहेगा हमारा भारत?
बोलूं?
जब भी जब भी कोई बालक अपनी मां के गर्भ से जन्म लेता है वो एक संस्कृति के गर्भ से भी जन्म लेता है। मेरे भारत की संस्कृति ये नहीं है कि हमारे धार्मिक ग्रंथों पे, हमारे देवी देवताओं पे आप टीप का टिप्पणी करें।
चलिए जवाब दीजिए अनुराग जी, क्यों?
देखिए सवाल ये इन्हो, इन्होंने अच्छी बात की, मैं उस पर आ रहा हूं। पहले इन्होंने कहा कि गरीबी हटाने की बात की गई थी, जवाहरलाल नेहरू के समय की गई थी। दो हज़ार चौदह में तो आपने बोला था देश के अंदर में हम जब आएंगे तो यहाँ पे महंगाई हट जाएगी, गरीबी हट जाएगी, सबको रोजगार मिल जाएगा, हमारा देश विश्व गुरु बन जाएगा। विश्व गुरु बन गया क्या देश? क्या हालत है डीजल पेट्रोल की, किस कीमत पे?
विश्व नहीं नहीं रास्ते पे नहीं है क्या विश्व गुरु?
हमें नहीं नहीं रास्ते पे है, अब बनाइए बनाइए।
आप बताइए पूरे नहीं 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 आप बताइए, अभी हाल फिलहाल में आईएमएफ नहीं नहीं आईएमएफ की रिपोर्ट आ गई ना, सबसे स्ट्रांग जीडीपी किसकी है?
मैं आपके बीच में नहीं बोला था, अब बोलने तो दीजिए मुझे, आप बोलने दीजिए ना मुझे, मुझे बोलने दीजिए भाई, अरे बोलने
भारत की है ना। बजाओ ताली नरेंद्र मोदी जी के लिए।
अब हो गया, मैं बोल लूँ।
अच्छा, आप जवाब देने दीजिए।
अब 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 मैं आ रहा हूँ उस पर।
अनुराग जी, जब अन्य धर्मों के बारे में कोई भी टिप्पणी एक प्रवक्ता ने बीजेपी के कर दिया, उसके बाद से इस देश में क्या पूरे विश्व में तूफान आ गया।
हाँ।
लेकिन फिर जब हिंदुओं के धर्म, हिंदू धर्म का अपमान होता है, तब आप लोग उसमें जुड़ जा रहे हैं, क्या वजह है?
अब मैं वही उसी पे आ रहा हूँ। देखिए, हम समाजवादी लोग कभी भी किसी भी धर्म ग्रंथ का आप सम्मान करते हैं, हर किसी धर्म ग्रंथ का सम्मान करते हैं। और Ramcharitmanas का भी हम लोग ऐसा तो नहीं कि हमने कहा कि हम भाई इस, इस, इसका Ramcharitmanas पूरे Ramcharitmanas का विरोध कर रहे हैं। हमने कहा कि जिसमें ये लाइन लिखी गई ढोल गंवार शुद्ध पशु नारी सकल ताड़न के अधिकारी। भाई आप नारी के भी अपमान की बात कर रहे हो, शूद्र के भी बात कर रहे हो आप, तो हम तो ये कहते हैं उसी में तुलसीदास ने आगे ये भी लिखा है कि जात पात धनु धर्म बढ़ाई, प्रिय परिवार सदन सुखदाई, सब तन तुम रही उरलाई, तेह के हृदय बसे रघुराई। ये तो अच्छी लाइन है, हमने तो इसका विरोध नहीं किया। हमने कहा कोई व्यक्ति चाहे किसी भी जात धर्म का हो, अगर वो समाज में न्याय की बात करता है, समाज में सबको सम्मान देने की बात करता है, समाज में महिलाओं का भी सम्मान करता है, समाज, तो हम उसके उसके हृदय में प्रभु राम बसते हैं। कितनी अच्छी बात है। तो क्या हमने इसका विरोध किया? क्या हमने इसके बारे में कुछ कहा? हम तो वो कहते हैं समय पे समाज में हमेशा इस तरह की बातें होती हैं। सती प्रथा क्या हटाई नहीं गई थी क्या? क्या राज राम राय बाल गंगाधर यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक के यहाँ पे नहीं पैदा हुए? क्या उन्होंने समय समय पे जो हमारी त्रुटियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश की? हम कब विरोध की बात कर रहे हैं? लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसको धार्मिक मुद्दा बनाना चाहती है और उसको राजनीतिक मुद्दा बनाना चाहती है। हम उसको सामाजिक न्याय का मुद्दा बताते हैं। ये सामाजिक न्याय है, हमें समाज में परिवर्तन की जरूरत है। जो वर्षों से दलितों पर अत्याचार होता आ रहा है, उस अत्याचार को कैसे खत्म करें, कैसे उनको सम्मान मिले, इसकी बात करना चाहते हैं। आप उसको धर्म से जोड़ दे रहे हैं, हर बात को धर्म से जोड़ दे रहे हैं। क्यों? इसलिए जोड़ना चाहते हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है महंगाई बेरोजगारी का। यहाँ पे बच्चे बेरोजगार बैठे उस पर चर्चा नहीं करवाना चाहते। जिस तरह का ये अपना बजट लेके आए हैं उस पर भी नहीं चर्चा करना चाहते। अगर अगर बजट की डिबेट रखते हो तो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता भाग जा रहे हैं। क्यों भाई, क्यों नहीं आते आप? तो इसलिए कहते हैं ये सिर्फ आपका ध्यान भटका रहे हैं, इनसे बच के रहो। ये सिर्फ हमने एक लाइन की बात की है, ये पूरे Ramcharitmanas की बात करने लगे हैं।
नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य किस पार्टी के हैं? स्वामी प्रसाद मौर्य किस पार्टी के हैं?
तो मैंने क्या बोला? मैं कौन कि, किस चीज का कौन इस देश में जाति धर्म की राजनीति कर रहा है इतने दिनों से?
अरे तो कौन भड़का रहा है? क्यों ये मुद्दा उठाने की क्या जरूरत थी?
कौन है 2014 के बाद से यहाँ पे राजनीति कर रहा है? बताइए ना। कौन है जो धर्म की राजनीति को बढ़ावा दे रहा है इस, इस, इसमें यहाँ पे सात आठ साल से?
जवाब जवाब दीजिए अनिला जी, जवाब दिया ना।
कौन है जो यहाँ विकास की राजनीति नहीं करता?
और जिस जिस चौपाई की, जिस लाइन की, जिस लाइन की वो बात कर रहे हैं, जिस लाइन की बात कर रहे हैं, उस पर आपका जवाब।
कौन पार्टी है जो धर्म की राजनीति लगातार करते चली आ रही है? और हमने दूसरी लाइन भी
हाँ,
देखिए,
उनकी तुलसीदास की सुनाई है, इसको ही पढ़ के सुना दीजिए। इस लाइन का तो विरोध हम नहीं कर रहे हैं।
नहीं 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 मैं उत्तर दे मैं उत्तर देती हूँ, मैं उत्तर देती हूँ। वैसे आपका उत्तर देने के लिए धर्मगुरु जी यहाँ पर हैं, आपको उत्तर दे देंगे। लगातार इस पर जितने भी हमारे धर्मगुरु हैं लगातार बता रहे हैं, इसका अर्थ समझिए, अर्थ समझिए, परंतु अगर दिमाग में पर्दा डाल रखा है तो वो कैसे हटेगा।
अरे वो तो स्वामी, अच्छा।
यहाँ पर इन्होंने कहा देखो देखो हम तो केवल और केवल जो है इस चौपाई पे बोल रहे हैं, हम उस चौपाई पे नहीं बोल रहे। ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने अयोध्या में कार सेवकों के ऊपर गोलियां चलवाई।
सड़कें लाल करी खून से, राम मंदिर ना बन सके, राम मंदिर ना बन सके, इसका पूरा पूरा प्रयास किया। और जिन लोगों ने कार सेवकों के ऊपर गोलियां चलवाई उनसे पूछा क्यों चलवाई भाई, क्यों मरवा दिया इन लोगों को, ये तो भक्त थे। कहते मैं संविधान की रक्षा कर रहा था। और अभी भी ये लोग क्या कर रहे हैं, उस चौपाई का उदाहरण देकर कहते हैं संविधान ने हमें ये स्वतंत्रता दी हुई है कि राइट टू स्पीच। ये सारा राइट टू स्पीच जो है वो सनातन के ऊपर ही क्यों आ जाता है? वो सारा राइट टू स्पीच जो है हिंदू देवी देवताओं के ऊपर ही क्यों आ जाता है?
तो सनातन का मतलब ही बता दीजिए, सनातन का मतलब बता दीजिए सबको।
साहब, साहब गुजारिश है, साहब गुजारिश है, नहीं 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 गुजारिश है, जरा सा किसी और धर्म पर भी ये अपनी जो एक्सपर्ट टिप्पणी है करके
एक एक कर।
मैं जवाब दे दूं?
दिखाइए, एक्सपर्ट टिप्पणी करके दिखाइए।
अच्छा, सवाल देखिए, कमा, कमाल की बात।